सब्सक्राइब करें मेरे चैनल Drawing Study को और बेल के आइकन को दबा दें, साथ ही ऑल पर क्लिक करें ताकि मेरी आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिले।
सभी को मेरा राम राम। टेंथ क्लास में आज हम पढ़ेंगे प्रश्न नंबर एक सौ इक्कीस। तीन स्पर्शक वृत्त खींचो जिनके केंद्र स्थान ए बी सी दिए। तो सबसे पहले हमें तीन केंद्र दिए हुए हैं और हमने उन केंद्रों पे वृत्त बनाने हैं। हम पहले केंद्र ले लेते हैं। ये आपका ए केंद्र है, यहां मैं ले लेता हूं बी केंद्र, एक हम ले लेते हैं सी केंद्र। इस तरह से हमने तीन केंद्र ले लिए हैं और हमने क्या करना है, इन केंद्रों को आपस में डॉटेड मिला देना है। कोशिश करना है आपने कि सफाई से कार्य करें और शुरुआत वहीं से करें जहां से आपसे पूछा गया। जैसे इसने कहा था कि केंद्र हमें दिए हुए, हमने पहले केंद्र ले लिए और अब हमने इन केंद्रों को आपस में मिला देना है इस तरह से। और अब हम सी और ए को भी आपस में मिला देंगे इस तरह से। अब आपके पास इसमें एक कोण यहाँ बन रहा है, एक यहाँ बन रहा है, एक यहाँ बन रहा है, तो हमें सी कोण की उतनी जरूरत नहीं पड़ेगी। और ये दो दो कोण है, इनके हमने यहाँ पे समद्विभाजन कर देने हैं। बी कोण का भी हम समद्विभाजन कर देंगे। इस तरह से चाप लगाएंगे, यहाँ से आगे हम इस तरह से चाप लगा देंगे और इस तरह से चाप को हम काट देंगे। और जहाँ पे ये चाप कट रही है वहां पे हम इसको बी के साथ मिला देंगे, जहाँ दोनों चापें आपस में कट रही है इस तरह से। वो हमने क्या करना है, ए जो आपका कोण है इसका भी हमने समद्विभाजन कर देना इस तरह से। आप देख सकते हैं इस तरह से हमने इन दोनों कोणों का समद्विभाजन कर दिया है। जहां पे ये समद्विभाजन आपका आ रहा है, इस पॉइंट का नाम हम दे देते हैं ओ। अब आपने क्या करना है, ओ पॉइंट से ए बी रेखा पे आपने एक लंब गिरा देना है यहां से इस तरह से चाप लगा देंगे और जहाँ पे दोनों चापें आ रही है इनके सिरों से हम आगे इस तरह से चाप लगा देंगे, इस तरह से देख सकते हैं। और जहाँ पे ये चापें आपस में दोनों कट रही है इसको हम ओ के साथ मिला देंगे, डॉटेड, इस तरह से देख सकते हैं आप। और जहाँ पे ये ए बी रेखा को स्पर्श कर रही है यहाँ पॉइंट आपका आ गया डी। ये आपका सेंटर आ चुका है दोनों वृत्तों का आपस में स्पर्श करने के लिए। अब आपने क्या करना है, ए पॉइंट पर प्रकार रखो और डी जितनी प्रकार खोल दो यहाँ से, ये आप देख सकते हैं। और यहाँ पे आपने यहाँ से सर्कल लगा देना है एक, ये आप देख सकते हैं इस तरह से ये हमारा एक वृत्त आ गया है। इस तरह से ये हमारा वृत्त बन गया है। अब आपने क्या करना है, बी पॉइंट पर प्रकार रखो और डी जितनी प्रकार खोल करके यहाँ पे आपने दूसरा सर्कल लगाना है इस तरह से। ये आपका दूसरा सर्कल भी बन गया है। अब इन दो सर्कलों की जो परिधि पे ये रेखा आपकी आ रही है ए सी रेखा, ये आपका पॉइंट है, इसका नाम हम दे देते हैं ई। और यहाँ पे जो आपका पॉइंट आ रहा इस पॉइंट का नाम हम दे देते हैं एफ। अब हमने क्या करना है, सी पॉइंट पर प्रकार रखो, ई जितनी प्रकार खोलो चाहे एफ जितनी, आप देख सकते हैं यहाँ से, और हमने यहाँ से लगाना है तीसरा वृत्त, ये आप देख सकते हैं तीसरा वृत्त हमारा लग गया है। और ये आपका प्रश्न नंबर है एक सौ इक्कीस, ये हमारा बनके तैयार। अगला हमारा है प्रश्न नंबर एक सौ बाईस, एक वृत्त खींचो जो दो दिए हुए वृत्तों ए बी को स्पर्श करें और घेरें। परिमिति करने वाले वृत्त का अर्धव्यास ए के बराबर है। सबसे पहले हमें दो वृत्त दिए हुए हैं और एक अर्धव्यास दिया हुआ है, तो हमने दो वृत्त ले लेने हैं। सबसे पहले उनको घेरता हुआ हमने एक वृत्त बनाना है जो आपका आंसर होगा। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं, सबसे पहले मैं वृत्त ले लाता हूँ यहाँ पे, इसका नाम हम देते हैं बी, और एक वृत्त में और ले लेता हूँ, इसी के सीध में ले लेता हूँ। पहले लाइन लगा देते हैं यहाँ पे, थोड़ा सीध में आ जाएगा हमारा डॉटेड लाइन, इनके केंद्र पहले ही मिला लेते हैं हम इस तरह से। ये आपका है ए पॉइंट, इसको हम ए पॉइंट मानते हैं, और ए वृत्त हमारा ये यहाँ बन जाएगा यहाँ पे ये हमारा ए वृत्त बन गया है। तो हमने लेना है एक अर्धव्यास, तो एक अर्धव्यास मैं इधर ले लेता हूं यहाँ पे इस तरह से। ये हमारा अर्धव्यास है ए। अब हमने क्या करना है, जो आपकी रेखा है ए बी, इसके केंद्र आपने मिला रखे हैं, इनको अपने बाहर को बढ़ा देना है। यहाँ से हम इस तरह से इसको बाहर को बढ़ा देते हैं, यहाँ से भी और यहाँ से भी हम इसको बाहर को बढ़ा देंगे इस तरह से। और जो आपके वृत्त है, वृत्त के अंदर परिधि पे जैसे बी वृत्त है यहाँ पे स्पर्श कर रहा है, ए वृत्त आपका यहाँ स्पर्श कर रहा है, इसका नाम हम दे देते हैं सी और यहाँ हम नाम दे देंगे ई। अब आपने क्या करना है, जितना आपके पास ये दिया हुआ है अर्धव्यास, इतने प्रकार खोल के आपने सी पॉइंट से निशान लगाना है, सिर्फ हमने निशान लगाना है और हमने कुछ नहीं करना। निशान लगा दिया और इसका नाम हम दे देते हैं डी। और ई से भी हमने बाहर को निशान लगाना है यहाँ पे, और इसका नाम हम दे देते हैं यहाँ पे आपका आ गया है एफ। ये पॉइंट हमारा है एफ। ये डी एफ आपके दो पॉइंट आ चुके हैं। अब हमने क्या करना है, जो आपका सेंटर है ए, यहाँ पे हमने प्रकार रखनी है, जहां से आपने ये वृत्त लगा रखा है, ए वृत्त जहां से हमने लगाया है, ये आप देख सकते हैं। यहाँ से यहाँ से हमने प्रकार खोलनी है डी जितनी, ये आप देख सकते हैं, और डी से आपने यहाँ से चाप लगानी है इस तरह से। और हमने क्या करना है, बी पॉइंट से एफ जितनी प्रकार खोलनी है यहाँ से, ये आप देख सकते हैं। और यहाँ से भी आपने एक चाप लगानी है डॉटेड इस तरह से, और जहां पे ये दोनों चापें आपस में कट रही है, ये पॉइंट आपका आ गया ओ। आपने क्या करना है, ओ से बी को मिला दो यहां से, और इस रेखा को बाहर को बढ़ा दो यहां तक, और ये पॉइंट आपका आ गया पी। अब हमने क्या करना है, ओ से पी जितनी प्रकार खोलनी है और यहां से हमने सर्कल लगा देना है। ये जो आपका सर्कल आएगा ये दोनों वृत्तों को घेरता हुआ आएगा इस तरह से, और जो इसका अर्धव्यास होगा वो आपका ए होगा। ये आप देख सकते हैं ये ए अर्धव्यास के बराबर है, और हमने यहाँ से जो है वो सर्कल लगा दिया है। तो ये आपका प्रश्न बनके तैयार हो गया है। ये प्रश्न नंबर आपका है एक सौ बाईस।